मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर सट्टा बाजार ने एक आंकड़ा निकाला है और वो आंकड़ा भाजपा की चिंता बढ़ाने वाला आंकड़ा है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। BJP की चिंता कहीं ना कहीं इससे बढ़ेगी, क्योंकि ये जो आंकड़ा है वो किसी मामूली सट्टा बाजार ने नहीं निकाला, ये फलोदी सट्टा बाजार ने निकाला है। फलोदी सट्टा बाजार देश का जाना माना सट्टा बाजार है। अब आपको वो आंकड़े दिखाने से पहले ये बता देता हूं कि ये जो फलोदी सट्टा बाजार है ये है क्या आखिर। राजस्थान का एक जिला है फलोदी, वहीं से ये मार्केट चलता है और इस जिले के नाम से ही इस सट्टा बाजार का नाम रखा गया, फलोदी सट्टा बाजार। यानी राजस्थान के जिले के नाम पर, फलोदी जिले के नाम पर इस बाजार का जो नाम है वो फलोदी सट्टा बाजार रखा गया। अब इस सट्टा बाजार का जो इतिहास है वो 500 साल पुराना इतिहास है। आप समझ सकते हैं कि 500 साल से भी ज़्यादा का इतिहास इसका माना जाता है। और इसकी शुरुआत जो है सांड की लड़ाई से हुई थी। फलोदी सट्टा बाजार की शुरुआत फलोदी जिले में सांड की लड़ाई होती तो लोग किसी एक पर्टिकुलर सांड पर सट्टा लगाते थे कि ये सांड जीतेगा कि ये सांड हारेगा। यहां से इसकी शुरुआत हुई थी। और आज फलोदी सट्टा बाजार इतना बड़ा मार्केट है कि राजनीति से लेकर क्रिकेट की दुनिया से लेकर मौसम से लेकर हर किसी चीज पर फलोदी सट्टा बाजार जो है सट्टा लगवाता है, अपना दाव खेलता है और ऑडियंस उस पर भरोसा भी करती है। तो ये तो रही फलोदी सट्टा बाजार का इतिहास। 500 साल का अनुभव फलोदी का सट्टा बाजार रखता है। अब इसने जो मध्य प्रदेश को लेकर जो चुनावी आंकड़े जो निकाले हैं वो चौंकाने वाले निकाले हैं। फलोदी सट्टा बाजार के अनुसार मध्य प्रदेश की सात ऐसी सीटें हैं जहां पर कांटे की टक्कर है। जो पिछले दो दिन से मैं वीडियोस बना रहा हूं कि ये सात सीटें हैं, यहां पर हल्के में नहीं ले सकते। ये फलोदी का सट्टा बाजार भी बोल रहा है कि मध्य प्रदेश की सात ऐसी सीटें हैं जहां पर भाजपा को चिंता करनी चाहिए, ये सीटें उनके हाथ से निकल भी सकती है। वो सात सीटों के नाम आपको बताता हूं कि वो सात सीटें कौन सी है। वैसे दो दिन से मैं बता ही रहा हूं, लेकिन सट्टा बाजार के अनुसार वो सात सीटें कौन सी है जहां पर कश्मकश की स्थिति बनी हुई है। एक तो छिंदवाड़ा, मंडला, सतना, राजगढ़, मुरैना, ग्वालियर और रतलाम झाबुआ। ये सट्टा बाजार के हिसाब से फलोदी सट्टा बाजार का आंकड़ा है। ये सात सीटें ऐसी है जहां पर कश्मकश की स्थिति सट्टा बाजार के अनुसार बनी हुई है। एक बार उन सीटों के नाम सुन लीजिए आप: छिंदवाड़ा, मंडला, सतना, राजगढ़, मुरैना, ग्वालियर, रतलाम, झाबुआ।
ये सात लोकसभा सीटें मध्य प्रदेश की जहां पर सट्टा बाजार के अनुसार कश्मकश की स्थिति है। लेकिन उज्जैन उज्जैन को लेकर भी लोगों में चर्चा है कि इस बार महेश परमार कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और सात के अनुसार मैंने चार सीटें और बताई थी जहां पर टक्कर का मामला दिखाई दे रहा है। तो भाजपा के लिए राहें आसान नहीं है। अब आपको ये बताते हैं कि ये जो फलोदी सट्टा बाजार है इसने किस पर दाव खेला है। मध्य प्रदेश में 29 लोकसभा सीटों में से ये फलोदी का जो सट्टा बाजार है वो 27 से 28 सीटें BJP के पक्ष में दिखा रहा है, यानी कि भाजपा के ऊपर फलोदी के सट्टा बाजार ने दाव खेला है। 27 से 28 सीटें भाजपा की आ रही है, ये फलोदी के सट्टा बाजार का कहना है, ये मानना है। उसने दाव बीजेपी पर BJP पर ही खेला है। हम सभी जानते हैं राम मंदिर का मुद्दा हुआ, हम सभी जानते हैं हिंदुत्व में बैकफुट पर कांग्रेस, हम सभी जानते हैं मोदी मैजिक जो है वो अगर चल गया तो फिर ये सारे आंकड़े धरे के धरे रह जाएंगे, इसमें कोई संदेह की स्थिति नहीं है। पिछली बार छिंदवाड़ा एकमात्र सीट थी मध्य प्रदेश से जो नकुलनाथ, जो कमलनाथ के बेटे, उनने जीती थी। लेकिन अब 27 से 28 का जो भाजपा के पक्ष में फलोदी सट्टा बाजार बहुमत के साथ तो सरकार बना रहा है, लेकिन ये जो सात सीटें उसने अलग से निकाली है कि भाई यहाँ पर कश्मकश की स्थिति है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, अगर है हिम्मत तो लगाओ सट्टा, सीधा सीधा सट्टा बाजार का ये मतलब होता है। हालांकि सट्टा लगाना बहुत गलत चीज़ होती है, इसमें हम उसको प्रमोट नहीं कर रहे हैं और किसी को लगाना भी नहीं चाहिए। इसमें अच्छे अच्छे घर बर्बाद हो गए, महाभारत होते देखिए हमने सट्टे में। तो मध्य प्रदेश की ओवरऑल अगर बात करें फलोदी सट्टा बाजार के अनुसार तो यही स्थिति है और इंडिया गठबंधन की सरकार नहीं बनते हुए नजर भी इस सट्टा बाजार में आ रही है। केंद्र की थोड़ी सी मैं आपसे बात करना चाहता हूं। केंद्र में भी दो सौ छियानवे सीटें मिनिमम और मैक्सिमम 303 सीटें भाजपा की, यानी कि 400 पार का आंकड़ा जो BJP दावा कर रही थी वो तो इस सट्टा बाजार में कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन इंडिया गठबंधन, एनडीए गठबंधन माफ कीजिएगा, जो भाजपा का जो गठबंधन है उसकी लगभग साढ़े तीन सौ सीटें के सीटों के पार ही ये फलोदी सट्टा बाजार दिखा रहा है। छत्तीसगढ़ की सारी की सारी सीटें वो फलोदी सट्टा बाजार के अनुसार सभी सीटें BJP जीत रही है। मध्य प्रदेश में उनतीस सीटों पर सत्ताईस अट्ठाईस सीटों पर BJP के ऊपर दाव सट्टा बाजार ने खेला है। अब ये तो सट्टा बाजार जरूरी नहीं कि ये सही निकले, एक बात ये भी है, इसमें बहुत सारे फैक्टर काम आते हैं। ये सटोरियों का बाजार होता है और इसमें कितनी सच्चाई कितना झूठ ये तो फिर कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में सट्टा बाजार का जो आकलन था वो लगभग लगभग गलत था। तो इस पर पूर्णतः विश्वास कर लेना ये भी ठीक बात नहीं है। दूसरा, ये सबसे बड़ा जो फैक्टर है इस सट्टा बाजार को चलाने का, ये इसका अपना खुद का आकलन है। कोई एग्जिट पोल नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं कि पूरा भरोसा ही आप उस पर कर लो। ये इसका खुद का अपना आंकड़ा होता है, लेकिन असली आंकड़ा चार तारीख को ही आना है, तो आपको और हमको चार तारीख का इंतजार करना ही पड़ेगा। तो ये जो फलोदी का सट्टा बाजार, मैंने इतिहास आपको बता ही दिया कि 500 साल पुराना इतिहास इसका है और एक लंबा अनुभव ये रखता है। सांडों की लड़ाई से इसकी शुरुआत हुई थी। फलोदी सट्टा बाजार इसका राजस्थान के एक जिले के नाम पर ही इस सट्टा बाजार का नाम रखा गया है। ये इसका पूरा इतिहास है। मध्य प्रदेश की इसने जो एनालिसिस निकाला है, 27 से 28 सीटों पर भाजपा के ऊपर इसने दाव खेला है, लेकिन सात सीटें कश्मकश की स्थिति में वो बता रहा है सट्टा बाजार भी कि ये कश्मकश की स्थिति में है सात सीटें। अब वो क्या होता है वो तो चार तारीख को ही जो है पता चलने वाला है। और लेकिन चुनाव के दौरान काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो तो वो चार तारीख को ही पता चलेगी, क्योंकि जिस तरह से विधानसभा के रिजल्ट आए मध्य प्रदेश में वो एकदम उलटफेर वाले रिजल्ट थे। किसी ने अंदाज़ा नहीं लगाया था कि भैया इतनी बुरी तरह से कांग्रेस पिट जाएगी, इतनी बुरी तरह से हार जाएगी। अगर विधानसभा का फैक्टर, लाडली बहनों का फैक्टर यहाँ भी चला तो फिर मानकर चलिए कि लेने के देने पड़ने हैं, इसमें कोई संदेह की स्थिति नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि भाजपा सरकार तो बना रही है सट्टा बाजार के अनुसार भी और बड़े बड़े पॉलिटिकल पंडितों के हिसाब से, एक्सपर्ट्स के हिसाब से BJP सरकार में आ रही है। इसमें काफ़ी हद तक जो है लोग पॉजिटिविटी दिखा रहे हैं, लेकिन मध्य प्रदेश को लेकर काफ़ी इंटरेस्टिंग मुकाबले हमने देखने को मिले, काफ़ी हॉट सीट यहाँ पर है। तो अब वो तो कितने धुरंधर हारेंगे, कितने धुरंधर धूल में मिलेंगे, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बहरहाल आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपका अपना चैनल है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। यदि आप हमारे इस चैनल पर जाकर देखेंगे तो ज़मीनी मुद्दे और नेताओं से कड़वे सवाल, ये तमाम सारी चीज़ें हम करते हैं। तो ज़रूर I hope कि आपको ये चैनल पसंद है, आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बने। चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।